ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। ये किसने हमसे लहू का खिराज फिर मांगा, अभी तो सोये थे मख्तल को सुरखरू करके। देहली फसाद के ज़ख्म अभी ताज़े थे, कोरोना के आलमी वबा के ज़द में देश आ गया। मीडिया को तो जैसे संजीवनी मिल गई हो, शायद अब तब्लीगी जमात की वजह से मिल गई। जाहिर है लगातार सांस रोके बिना पानी पी पी कर तब्लीगी जमात को भारत में फैले कोरोना मरीजों की वजह साबित करने की कोशिश की जा रही है। अब बात कोरोना जिहाद तक पहुंच गई है, मतलब जो मौका चाहते थे मिल गया। इससे भी अगर यह कहा जाए कि किस कदर तब्लीगी जमात के आड़ में हिंदू मुस्लिम का घिनौना खेल खेला जा रहा है, इसका अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता। जबकि देहली मरकज़ के तमाम तफसीलात हासिल होने के बाद यह पता चलता है, ये तफसीलात हम यूं ही नहीं कह रहे बल्कि मुकम्मल दलाइल के साथ बात कर रहे हैं कि देहली मरकज़ बार बार इंतज़ामिया के राब्ते में था और पूरी तफसीलात पेश की जा रही थी। जैसे कि मीडिया के ज़रिए बताया जा रहा है कि मरकज़ में 2500 लोग छिपे हुए थे, पर हकीकत कुछ और है। ऐसा लग रहा है कि जानबूझकर तब्लीगी जमात का हव्वा खड़ा कर दिया जा रहा है। अगर मौलाना साद पर मुकदमा दायर किया जा सकता है तो पुलिस और हुकूमत उन लोगों पर भी मुकदमे दायर किया जाए जिन्होंने अपने फ़राइज़ को अंजाम नहीं दिए। जैसे कि लॉकडाउन हुआ, मरकज़ की जानिब से यह इत्तला पुलिस को दी गई थी, पर पुलिस ने तवज्जो नहीं दी और कहा कि जो जहां है वहीं रहे, जो भी कागजी कार्रवाई हुई जमात के पास इसके दस्तावेज मौजूद हैं। सवाल यह भी उठता है कि जब बैरूनी ममालिक से लोग विजिट वीज़ा पर आते हैं तो इसके तमाम तफसीलात हुकूमत के पास होते हैं, तो आखिर हुकूमत ने पहले ही क्यों कदम नहीं उठाए? वाज़ेह रहे कि थाईलैंड, मलेशिया, इंडोनेशिया, श्रीलंका और दीगर ममालिक से मरकज़ में अक्सर लोग आते जाते रहते हैं और हर रोज़ का मामूल रहता है। ऐसा लग रहा है कि तब्लीगी जमात का मौजू फ़िरका परस्त और मीडिया को मिल गया है, जिस पर सुबह शाम डिबेट चलाई जा रही है। मरकज़ की जानिब से दिल्ली एस एच ओ को लिखे ख़त में यह भी लिखा गया था कि तकरीबन 1500 लोगों को लॉकडाउन के पहले ही भेज दिया गया था और बाकी लोगों के लिए सवारियों का भी इंतज़ाम किया गया है, पर आप इजाज़तनामा लिख कर दे, हम इन्हें इनकी जगह पर पहुंचा देंगे। तब एस एच ओ ने मना करते हुए कहा कि जो जहां है वहीं रहे। जमात ने यह भी कहा कि हुकूमत की जानिब से सोशल डिस्टेंसिंग का एहतमाम करते हुए मस्जिद में रखा हुआ है। जब बसों में से इन्हें ले जा रहा था तो यह भी झूठी खबर फैलाई गई कि पुलिस पर जानबूझकर थूका गया। मतलब किस कदर एक नफरत का एजेंडा चलाया जाता है जिसकी कोई हद नहीं। क्या यह सिर्फ मखसूस जमात को टारगेट करना दुरुस्त है? जबकि 16 तारीख तक सिद्धि विनायक मंदिर बंद नहीं था, महाकालेश्वर मंदिर जो उज्जैन का सबसे बड़ा मंदिर है लॉकडाउन नहीं किया गया था, शिरडी के साईं बाबा की मंदिर 17 तारीख तक खुला था, शनि शिंगणापुर बंद नहीं था, 18 तारीख तक तो वैष्णव देवी का मंदिर खुला था, 20 तारीख तक काशी विश्वनाथ मंदिर भी बंद नहीं किया गया था, 19 तारीख तक पीएम सोशल डिस्टेंसिंग की बात कर रहे थे, पर 23 तारीख तक संसद चलती रही, जिसमें भाजपा के संसद खुद शरीक रहे, जो खुद कनिका कपूर से मिले थे। वाज़ेह रहे कि कनिका कपूर फिलहाल क्वारंटाइन में है, जिसे कोरोना पॉजिटिव निकला हुआ है। जब इतना सब कुछ छिपाकर सिर्फ TABLIGI JAMAT को निशाना बनाना किसी साजिश के बगैर हो ही नहीं सकता। अब सिर्फ जमात पर कार्रवाई की बात की जा रही है तो दूसरों पर क्यों नहीं? दिल्ली से यूपी जाने वाले दिहाड़ी मजदूरों को बसों में बिठाकर यूपी भेजा गया, जिसमें योगी आदित्यनाथ की तो बहुत तारीफ की जा रही है, पर क्या सोशल डिस्टेंसिंग का एहतमाम ना करने पर कार्रवाई की जाएगी? बसों में तो भर भर के भेजा गया, फिर कार्रवाई एक तरफा क्यों? आम आदमी पार्टी के अमानतुल्लाह कहते हैं, 23 मार्च को रात 12 बजे मैंने डीसीपी साउथ ईस्ट और एसीपी निजामुद्दीन को बता दिया था कि निजामुद्दीन मरकज में 1000 के आसपास लोग फंसे हुए हैं, फिर पुलिस ने इनको भेजने का इंतजाम क्यों नहीं किया गया? कहीं ऐसा तो नहीं कि जनता अब सरकार से सवाल पूछे कि यह तो हर शोबे में पूरी तरह से नाकाम मोदी सरकार को अवाम सवालों के जरिए घेरने लगे। इससे पहले फिर से अपना हमेशा का काम आने वाला फार्मूला हिंदू मुस्लिम की तरफ जनता की तवज्जो दिलाई जाए, ताकि एक तीर में कई सारे निशान की तरह फिर उसी में उलझे रहे जैसे इससे पहले होता आया है। अवाम को चौकन्ना रहना होगा और सरकार से सवाल जरूर पूछना होगा। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।